RJ45 connector lead आप अपने हाथों से और अपने घरों पर कैसे बना सकते हैं, तो चलिए हम बनाते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसके लिए कुछ टूल्स की आवश्यकता पड़ेगी। तो सबसे पहले आता है हमारा क्रिम्पिंग टूल्स, जो प्लायर की तरह दिखाई देता है आपको, क्रिम्पिंग टूल कहलाता है। ये है हमारा क्रिम्पिंग टूल और इसका जो उपयोग है बहुत ही आवश्यकता अनुसार होता है। और यह है हमारा कनेक्टर, जिसकी मदद से हम कैमरे की लीड को इसके अंदर प्रेस करके एक कनेक्टर लीड को हम बना सकते हैं पूरे तरीके से। तो आपको कनेक्टर कुछ इस तरीके से आपको दिख देंगे, जिसमें एक तांबे की पत्ती ऊपर दिखाई देगी, तो आप देख सकते हैं। और एक हमें चाकू की आवश्यकता पड़ेगी, जो इस वायर को हमें छीलने के लिए काम आएगी। इसका जो इंसुलेटर है उसे हटाने के लिए काम आती है। तो इसे वायर हटाने के बाद जो ये कनेक्टर है इसके अंदर हम इस वायर को प्रेस कर देंगे और प्रेस करने के बाद हमें जो क्रिम्पिंग टूल की मदद से इसे अच्छे तरीके से प्रेस करेंगे तो ये बन जाएगा। और यह है हमारी लैन मशीन। तो आप कुछ इस तरीके से वायर का जो इंसुलेटर हटा देना है और क्रम से कुछ इस तरीके से जमा देना है। आप देख सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सेम इसी तरीके से जमाने के बाद क्रम से और ये कनेक्टर के अंदर हमें अच्छे तरीके से प्रेस कर देना है। प्रेस करते वक्त ये ध्यान में रखना है कि जो तांबे की पत्तियां हैं वह हमेशा हमें ऊपर ही रखना है। आप देख सकते हैं जो तांबे की पत्ती है उसे ऊपर ही रखना है, वायर को इसके अंदर प्रेस करना है और हमें अच्छे तरीके से प्रेस कर देना है ताकि यह गलती से भी निकल ना जाए। जितना हो सके अच्छे तरीके से इसे प्रेस कर देना है। और प्रेस करने के बाद हमें करना क्या है कि इसे क्रिम्पिंग टूल की मदद से अच्छे तरीके से इसे दबा देना है। तो देखिए ये है क्रिम्पिंग टूल और इसके अंदर होल्स बने रहते हैं कनेक्टर के जैसे, देख सकते हैं आठ पोल छः पोल, आप देख सकते हैं कि आपको क्लियर दिखाई दे रहा है। तो चलिए मैं इसके अंदर इसे प्रेस करता हूँ। तो देखिए ये बहुत ही आसानी के साथ इसके अंदर प्रेस हो चुका है। अब जो ये क्रिम्पिंग टूल है मैं इसे दोनों हाथों से बहुत अच्छे तरीके से इस पर दबाव डालूंगा और जैसे मैं दबाव डालूंगा तो ये जो कनेक्टर है इस वायर में फंस जाएगा। इसे कहते हैं RJ45। तो देख सकते हैं कि मैं अपने हाथों से बहुत अच्छे तरीके से यहाँ प्रेस करने की कोशिश कर दिया हूँ। तो देख सकते हैं यह नहीं निकल रहा है, इसका मतलब यह बन चुका है। इसी तरह सेम दूसरी तरफ भी हमको लगा लेना है। आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से मैं लगा दिया हूँ और यह निकल नहीं रहा है। तो इस तरह आप दोनों सिरों पर लगा देना है। अब ये आती है हमारी लैन मशीन। आप देख सकते हैं कि इसको मैं चेक करके बताता हूँ कि यह सही तरीके से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है।
तो चलिए मैं इसे इसे को इसमें लगाता हूँ। इसमें दो होल्स आपको दिखाई दे रहे हैं कनेक्टर के जैसे सेम। तो आप देख सकते हैं प्रेस करके कुछ इस तरीके से लगा देना है और खाली एक होल बचता है तो मैं भी उस पर लगा दूंगा। ये दूसरे में कुछ इस, इस तरीके से लगा देना है। देख सकते हैं प्रेस करके हल्का सा दबा देना है तो ये लग जाएगा। अब मैं यहाँ एक स्विच लगी है तो मैं इसे चालू करता हूँ। आप देख सकते हैं कि इसे ऑन ऑफ और ये फास्ट चलाने वाली है। तो चलिए मैं यहाँ चालू करता हूँ। तो चलिए ये मैं यहाँ से इसे ऑन कर दिया। तो देख सकते हैं कि यहाँ जो एक एलईडी है वो समान तरीके से चल रही है। इसका मतलब ये है कि ये लीड मेरी सही है और लास्ट तक बराबर जानी चाहिए। और इसका प्रयोग हम कंप्यूटर को ईथरनेट के रूप में कर सकते हैं और कैमरा सीपीयू डीवीआर में इसका।